Friends, welcome to my channel. और ये वीडियो लेके आया हूँ मैं आज A C C one two four के रिजल्ट्स के notification के रिगार्डिंग। इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने रिजल्ट्स को अ, पता कर सकते हैं, आप उनके पीडीएफ्स देख सकते हैं, उनके पीडीएफ्स को कैसे आप अवेल कर सकते हैं। फर्स्टली मैं अ, एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, ये एक ऐसा पहला चैनल है जहाँ पे आपको रिजल्ट प्रोवाइड की जा रही है और रिजल्ट के notifications मिल रहे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करो और सब्सक्राइब करो। ओके, तो थोड़ा एनालिटिक्स के ऊपर जाते हैं। पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा, इस बार 3012 स्टूडेंट्स ने अब की बार सक्सेसफुली एग्जाम को क्वालिफाई किया है, तो उनको मेरी तरफ से हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशन। और जबकि आप एवरेज देखेंगे, पिछली बार का जो एवरेज था वो था 3023, तो इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सिर्फ 11 का फ़र्क है। तो एवरेज अभी मेरिट 3000 के ऊपर ही जा रही है। So congratulation to all the candidates who have qualified the exam for for this A C C one two four. And अभी मैं बताने वाला हूँ कि आप कैसे अवेल कर सकते हो आप अपने पीडीएफ्स को। सो, अभी मैं अपने telegram channel का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप मेरे telegram channel को फॉलो करके वहाँ से आप ले सकते हो अपने जो पीडीएफ्स हैं, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। चेक करने का क्या तरीका होगा, वहाँ आप इंडेक्स नंबर डाल के अपना चेक कर सकते हो, वहाँ अपने आर्मी नंबर से चेक कर सकते हो, वहाँ पे आप अपने नेम के थ्रू भी आप वहाँ चेक कर सकते हो। तो जो भी आपके डिटेल्स होंगे वो वहाँ फाइंड आउट हो जाएंगे। इन केस अगर किसी बंदे का वहाँ पे index number, army number, name से नहीं शो करता है तो उन्होंने क्वालिफाई नहीं किया है। सो आप निराश मत होना जिसके नाम नहीं आते हैं, वेल प्रिपरेशन करो अगले, क्योंकि अभी A C C one two five भी आ चुकी है। तो A C C one two five के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर करो, तो अपने होप्स को ख़राब नहीं करना। बाद बाकी आपको यहाँ पी डी एफ्स अवेल कर दिए जाएंगे अभी आप, और ईजिली आप पी डी एफ्स देख सकते हो। सो इसके लिए आपको telegram channel को ओपन करना है, वहाँ पे मैं अभी पी डी एफ्स अपलोड करने वाला हूँ, वहाँ से आपको पी डी एफ्स मिल जाएंगे और उस पी डी एफ को खोल के आप वहाँ से अपने सर्च कर सकते हो। और अपने फ्रेंड्स को भी बताओ जिनके एग्जाम्स ये आए हुए हैं, उनको आप फॉरवर्ड कर देना, बट थोड़ा सा देखते हुए because it's a confidential, so थोड़ा इसके ऊपर फोकस रहना और ध्यान रखना इसके ऊपर। और जो भी सक्सेसफुल कैंडिडेट्स हैं अपने टाइम को वेस्ट मत करिए और अपनी आने वाली एसएसबी के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए आज से ही, बिकॉज हर एक दिन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। बिकॉज जैसे जैसे दिन बीतती है टाइम वैसे ही ख़त्म होते जाती है। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, अब से जो चीज़ें होंगी वो नॉर्मलाइज तरीके से होंगी, अब सारी चीज़ें नॉर्मल तरीके से हो रही हैं, बिकॉज रिजल्ट भी बिफोर टाइम पब्लिश किया गया है, तो अब सारी जो आपकी एसएसबी की डेट्स वगैरह हैं सारी एक नॉर्मल टाइम पे होंगी। सो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। So thanks for watching my video. जय हिंद।